तो अब करेंगे question number 76, geometrical optics chapter 18, HCV volume 1। A gun of mass capital M fires a bullet of mass small m with a horizontal speed v. The gun is fitted with a concave mirror of focal length f facing towards the receding bullet. तो क्या बोला है हमसे, एक गन है जिसका मास है कैपिटल M और उसके ऊपर एक कॉन्केव मिरर फिट किया हुआ है, उस कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ है एफ। तो ये दिखाया मैंने गन और मिरर। अब मिरर का मास नेग्लिजिबल है और गन से हमें कोई मतलब नहीं है, इसलिए सिर्फ मैंने मिरर को ड्रॉ किया है, कैपिटल एम उसका मास मैंने सपोज कर लिया। और ये है वो बुलेट स्मॉल एम मास की जो रेड से दिखाई हुई है, इस कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ है एफ, और हमसे बोला है कि इस मिरर को इस तरह फिट किया है facing towards the receding bullet. अब जब फायरिंग होगी तो बुलेट इधर जाएगी, रिसीड होगी, रिसीड मतलब इससे दूर जाएगी, तो इसको मिरर को इस तरह रखा है रिसीडिंग बुलेट को फेस करते हुए। आगे हमसे पूछा क्या है, find the speed of separation of bullet and the image just after the gun was fired. Speed of separation of bullet and the image just after the gun, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। तो अब कैसे शुरुआत कैसे करेंगे, तो आपको वो गन बुलेट सुन के ये तो समझ में आ गया होगा कि principle of conservation of linear momentum apply करना है, क्योंकि एक्सटर्नल फोर्सेस एब्सेंट हैं, जो फायरिंग वाले फोर्सेस हैं वो तो सिस्टम के इंटरनल फोर्सेस हैं। सिस्टम क्या है, तो वो गन और बुलेट, ये सिस्टम है हमारा। तो हम लगाएंगे principle of conservation of linear momentum. उसके पहले इस डायरेक्शन को पॉजिटिव सपोज कर लेते हैं। अब ये जो है फिगर, ये है फायरिंग के पहले का, और बाद में हमसे कहा है कि वो जो बुलेट है उसको वो फायर होती है विद हॉरिजॉन्टल स्पीड v। तो ये दिखाई हुई है बुलेट की स्पीड, ये बाद का फिगर है फायरिंग के बाद। तो principle of conservation of linear momentum क्या कहता है, सिस्टम का पहले का मोमेंटम कितना है अभी, वो तो ज़ीरो है क्योंकि सिस्टम रेस्ट में है, इज इक्वल टू सिस्टम का बाद का मोमेंटम। अब बाद का मोमेंटम कितना होगा, इसका मोमेंटम कितना, एम वी, पर इस डायरेक्शन को सपोज किया है हमने पॉजिटिव, यानी इसका मोमेंटम है माइनस एम वी, क्योंकि ये वेक्टर इक्वेशन होती है, एम वी, ये माइनस साइन ऑपोजिट डायरेक्शन का है, जिसको भी आपने प्लस माना है उसके ऑपोजिट, ये है माइनस एम वी बुलेट का मोमेंटम। और मैंने मान लिया है कि ये मिरर जिसका मास कैपिटल एम है वो वी डैश से इधर जाता है राइटवर्ड्स, तो प्लस एम वी डैश। तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, वी डैश, क्या मिल गया, velocity of, velocity of the mirror.
बहुत जल्दी जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है, जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो क्वेश्चंस की तो बहुत आराम से करना चाहिए। ये physics का क्वेश्चन है, वो शॉर्ट्स वॉर्ट्स जो हैं वो ठीक है अपनी जगह, उसमें आपको बड़ा मज़ा आता है, पर शॉर्ट्स वॉर्ट्स से कुछ होता नहीं है। ऐसा लगता है हमको कि हमको physics आने लगी है, पर वो सही बात नहीं है। तो वेलोसिटी मिरर की कितनी आ गई, वो आ गई V dash is equal to, अब इसको तो इधर लाओगे पॉजिटिव हो जाएगा ये, M V upon capital M. और एक बात और, जब आप वीडियो सुनते हैं, सोल्यूशन सुनते हैं, तो बड़ा आसान सा लगता है कि इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो ऐसा यदि कभी लगता है कि इसमें कौन सी बड़ी बात है तो वीडियो बंद करना चाहिए और ख़ुद करके देखना चाहिए। मतलब कोई चैलेंज नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए सॉल्विंग करते समय कॉपी पेन लेकर, पेपर पेन लेकर साथ में सॉल्व करना चाहिए, अपना भी दिमाग लगाना चाहिए। या पहले खुद करके देखो, नहीं बनता है आपसे बहुत प्रयास के बाद भी, तो फिर वीडियो को देखो और फिर वीडियो बंद करके और फिर सॉल्व करो, तो फिर वो आपको बहुत लाभ मिलेगा उसका। आगे भी नए क्वेश्चंस भी, क्योंकि वो कंसेप्ट्स आपके बन गए, उसके बाद नए क्वेश्चंस भी आपसे बनने लगेंगे। खैर, तो पहले पार्ट में हमने लगाया principle of conservation of linear momentum और ये निकाल ली हमने वेलोसिटी मिरर की। इसको मैं लिख देता हूँ V M, V M velocity of mirror. तो ये वेलोसिटी मिरर की ग्राउंड के रिस्पेक्ट में आई हुई है, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ये है उसकी वेलोसिटी वी एम। अब अगली बात ये कि यहाँ बोला हुआ है just after the gun was fired, हमको चाहिए speed of separation of bullet and the image. अब बुलेट ये ऑब्जेक्ट का काम करेगी मिरर के लिए, तो हमको एक्चुअली चाहिए velocity of object with respect to its image, ये हमको फाइंड करना है। और ये कितना होगा रिलेटिव वेलोसिटी के कंसेप्ट से, V O minus V I, ये एक्चुअली हमको फाइंड आउट करना है। और हमसे बोला है just after the gun was fired. अब जस्ट आफ्टर का मतलब क्या है कि ये बुलेट लगभग पोल के पास में है, पोल के बहुत पास है ये बुलेट। तो हम मान लेते हैं कि you mirror के लिए, क्योंकि इस बुलेट ने ऑब्जेक्ट का काम किया और ऑब्जेक्ट पोल के बहुत पास है, मान लेते हैं एक्स दूरी पर है, तो यू कितना होगा मिरर के लिए, माइनस एक्स। अब माइनस एक्स क्यों, मैंने मान लिया कि एक्स दूर है, वो है तो पोल पर ही, और उसको मैंने मान लिया माइनस एक्स। माइनस क्यों, क्योंकि इंसिडेंट रेज ऐसे जा रही होंगी और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इस तरह मेजर होगी ऑपोजिट टू इंसिडेंट रेज, इसलिए माइनस एक्स। और वी भी लगभग इतना ही होगा, दूसरी तरफ इतना ही होगा लगभग, यानी यू और वी तो इक्वल हैं। या आप नहीं भी लिखेंगे नहीं भी करेंगे तो इतना याद रखे, याद रहे इसको पढ़कर, just after the gun was fired मतलब U and V are equal.
ये एक और बात हुई। अब क्या करेंगे, अब हम मिरर इक्वेशन पर जाएंगे, मिरर इक्वेशन पर जाएंगे और मिरर इक्वेशन को with respect to time differentiate करेंगे। ये ना भूलते हुए कि ये u और v जो होते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस, ये होती हैं with respect to mirror, mirror के पोल से नापी गई हैं ये u और v। तो ये पोजीशंस जो हैं वो हैं with respect to mirror, not with respect to ground. ये भी समझ में आना चाहिए। अब इसको किया हमने डिफरेंशिएट, तो differentiating with respect to time, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ मिरर के रिस्पेक्ट में, ये अभी आएगा समझ में आपको। अब इसको आप जब डिफरेंशिएट करेंगे तो for a given mirror F तो कांस्टेंट होता है, मतलब ये तो जीरो होगा, और इधर क्या आएगा, इधर आएगा minus one upon v square d v upon d t. अभी d v upon d t क्या है, तो यह है वेलोसिटी ऑफ इमेज पर विद रिस्पेक्ट टू मिरर, क्योंकि v with respect to mirror है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हुई। Minus one upon u square into d u upon d t, ऐसा लिखा जाएगा। अब इसको मैं ले जाता हूँ इधर, d v upon d t, इतने पॉजिटिव हो जाएगी टर्म, और फिर we square का करता हूँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। हो सकता है आपको ये इक्वेशन डायरेक्टली याद ही हो, और याद है तो बहुत अच्छा, याद है तो बहुत अच्छा। तो v square by u square into d u upon d t, और याद नहीं है तब इसको याद रखो आगे के लिए। इसीलिए खुद करो, खुद करने की कोशिश करो, और सेल्फ स्टडी से ही होगा आपका सिलेक्शन। कहीं भी होता है तो आपके मार्क्स अच्छे आते हैं तो वो सेल्फ स्टडी से आएंगे, वीडियोस देखने सुनने से नहीं आएंगे। वीडियोस तो आपकी हेल्प के लिए हैं, वीडियोस केवल सुनने से नहीं होगा काम, जब तक आप खुद नहीं करेंगे तब तक। केवल शॉर्ट्स देखने से कुछ नहीं होगा, शॉर्ट्स देखने से सिर्फ अच्छा अच्छा लगेगा आपको, पर उसका हो उसका होना कुछ भी नहीं है। पूरी सब मेहनत के बाद, मुझसे ही पढ़ने के बाद मेरे ही शॉर्ट्स देखोगे तो कोई फ़ायदा है, और नहीं तो ये क्वेश्चन यहाँ किया और शॉर्ट्स और कहीं का देखा तो कोई मतलब नहीं है उसका, कोई फ़ायदा नहीं है। तो d v upon d t ये क्या है, velocity of image with respect to mirror, ये लिखना बहुत ज़रूरी है। अब इस टर्म को हटा देता हूँ मैं, क्यों हटा देता हूँ, क्योंकि u और v बराबर हैं, u है माइनस एक्स, v है x, कुल मिला के ये वन बन जाएगा, ये माइनस रह जाएगा। और ये क्या है, तो ये है velocity of object with respect to mirror. अब इसको कैसे ओपन करेंगे, v i minus v m. अब ये क्या है, ये ग्राउंड के रिलेटिव आई, और ये है वेलोसिटी मिरर की ग्राउंड के रिलेटिव। फिर माइनस साइन वी ओ और इधर हो जाएगा प्लस वी एम, ऐसा हो जाएगा। और अब इसको इधर ले जाते हैं वी एम को, तो V O plus two V M, ये आ जाएगा वी आई।
और वी ओ हमको पता है, वी ओ तो बताया गया है हमको क्वेश्चन में, कितना है वो, वो है माइनस वी, क्योंकि इस डायरेक्शन को प्लस माना है, वन डायमेंशन में वेलोसिटी बोल रहे हैं हम, तो ये ऐसी होगी माइनस वी, तो यहाँ पर लिख देते हैं माइनस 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 वी, यानी वी हो जाएगा ये v plus two V M, और वी एम कितना है वो लिखा हुआ है M V upon capital M. ये जो आया था ये वेलोसिटी थी मिरर की with respect to ground, conservation principle लगाकर, तो ये आया हमारे पास में वी आई। अब फाइनल आंसर हमको चाहिए ये वी ओ आई, वी ओ कितना है, वी ओ है माइनस माइनस ये कहाँ है, ये माइनस वी, ये वी ओ और वी आई ये लिखा हुआ है, तो minus V minus two M V upon capital M. तो ये क्या बना, ये बना माइनस साइन यदि कॉमन कर लें तो अंदर बचेगा two V plus two M V upon capital M, और इसमें से टू वी भी कॉमन आ रहा है, टू वी, तो क्या बचता है अंदर, one plus small M upon capital M, ये बचा। ये आई है हमारे पास में क्या, ये है velocity of separation of the bullet and its image, और इसका सिर्फ यदि मैग्नीट्यूड बोला होगा तो ये प्लस साइन हटा देंगे और वही हमारा फाइनल आंसर होगा, मतलब वी ओ आई का सिर्फ मॉड, मॉड्यूलस या मैग्नीट्यूड, तो two V into one plus small M upon capital M, ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।